जो जिन्होंने ऑप्शनल पेपर में बिजनेस communication लिया है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो छात्रों, पूरी वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Importance of communication, communication का महत्व क्या-क्या है। छात्रों, हमारे जीवन में कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है जहां पर communication का महत्व ना हो। हम communication के बिना अपना कोई भी कार्य नहीं कर सकते। तो चलिए बात करते हैं Importance of communication। इसमें फर्स्ट है, यहाँ हम केवल, अ, Importance of communication in business की बात करेंगे। तो फर्स्ट है इसमें smooth and unrestricted running of the enterprise. किसी भी संगठन को, किसी भी संस्था को, किसी भी कंपनी को चलाने के लिए जो संचार है, communication है, वह महत्वपूर्ण रोल अदा कर सकता है। बिना communication के कोई भी संस्था या संगठन हम स्मूथ रूप से या बिना किसी रुकावट के नहीं चला सकते। तो इसलिए यदि हमें किसी एंटरप्राइज को स्मूथ रूप से तथा बिना किसी रुकावट के चलाना है तो communication इसमें महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। सेकंड है इसमें क्विक डिसीजन मेकिंग। किसी भी संस्था के लिए यह बहुत जरूरी हो जाता है कि शीघ्र निर्णय ले। यदि किसी भी टॉपिक से रिलेटेड हम या किसी भी, अ, प्रोजेक्ट पर हम सही निर्णय और शीघ्र निर्णय लेते हैं तो हम उसे, उसमें अवश्य ही सफलता प्राप्त करते हैं। तो शीघ्र निर्णय लेने के लिए communication हमारे लिए बहुत जरूरी है। बिना communication के हम शीघ्र निर्णय नहीं ले सकते। Communication हमारा जितना तीव्र होगा उतना ही तीव्र हमारा शीघ्र निर्णय लेना होगा। थर्ड है इसमें maximum productivity with the minimum cost. देखो, किसी भी संस्था की या कंपनी की सफलता इस बात पर निर्भर करती है तो वह कि वह मिनिमम कॉस्ट में कितना उत्पादन करती है। यदि मिनिमम कॉस्ट में हम अधिक उत्पादन कर लेते हैं तो उससे हम अपनी वस्तु के प्राइस बहुत कम रख सकते हैं और उसे हम, अ, ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स उसकी कर सकते हैं, क्योंकि जितनी हमारी मिनिमम कॉस्ट होगी उतना ही हम कम प्राइस रखेंगे। यदि मिनिमम कॉस्ट पर अधिक से अधिक प्रोडक्शन हमारा हो रहा है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहकों को अपने प्रोडक्ट की तरफ आकर्षित कर सकते हैं। तो यह communication के द्वारा ही संभव हो सकता है, क्योंकि communication के द्वारा हम एक दूसरे को कन्विंस कर सकते हैं तथा अपनी सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकते हैं, जिससे हमारे जो कर्मचारी है, वर्कर है, वो आसानी से मोटिवेट होकर के काम करते हैं। फोर्थ है इसमें promotion of cooperation and industrial peace. किसी भी संस्था के लिए इंडस्ट्रियल पीस होना बहुत ज़रूरी है। देखो, जो औद्योगिक में दो प्रकार से रुकावट आती है, या तो कर्मचारी हड़ताल कर दें या फिर जो नियोग, जो मालिक वर्ग है, जो ओनर है, वह तालाबंदी कर दे। दोनों ही कंडीशन में उत्पादन रुक जाता है और इससे हमें बहुत ही हानि होती है। यानी कि यदि किसी कंडीशन से, चाहे वो तालाबंदी हो चाहे वो हड़ताल हो, उसकी वजह से यदि उत्पादन रुकता है तो वह बहुत ही हानिकारक होता है। तो यदि communication के द्वारा हम एक दूसरे की फीलिंग्स को समझते हैं, एक दूसरे की बात को, एक दूसरे की बात को प्रमोट करते हैं, तो उससे हम आपस में सहयोग की भावना का और औद्योगिक शांति का विकास कर सकते हैं। यह सब communication के द्वारा ही संभव हो सकता है। फोर्थ है इसमें helps in selection of best employee. किसी भी संस्था की जो बेस रीढ़ होती है वह होते हैं उसके एम्प्लॉय। यदि एम्प्लॉय हमारे सबसे अच्छे हैं तो हम बहुत ही अच्छा काम अपने कंपनी में कर सकते हैं। तो communication के द्वारा हम विभिन्न प्रक्रिया करके अपने सबसे अच्छे जो एम्प्लॉय है उनका सिलेक्शन कर सकते हैं। यदि हम अच्छे एम्प्लॉय का सिलेक्शन कर लेंगे तो इससे हमारा बहुत ज़्यादा हम सफल हो सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें बेसिक ऑफ कंट्रोल। communication के द्वारा हम अपने कर्मचारियों पर, अपने अधीनस्थों पर नियंत्रण स्थापित कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमारा communication है, यदि हम उसके द्वारा लोगों को कन्विंस कर सकते हैं, उनका विश्वास जीत सकते हैं, तो इससे कंट्रोल स्थापित हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें helps in motivation and leadership. किसी भी कर्मचारी के लिए मोटिवेशन बहुत महत्वपूर्ण होता है। यदि कर्मचारी को हम सही रूप से मोटिवेट करते हैं तो वह अपनी पूरे हंड्रेड परसेंट एफर्ट के साथ काम करता है। communication के द्वारा हम अपने कर्मचारियों को अभिप्रेरित कर सकते हैं तथा उनका नेतृत्व कर सकते हैं। तो communication हमारी मोटिवेशन करने में कर्मचारियों को और उनका नेतृत्व करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट है इसमें फॉर रनिंग इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन। जो हमारा आंतरिक प्रशासन होता है उसको चलाने के लिए भी communication हमारी हेल्प करता है, क्योंकि हमें अपने कर्मचारियों को, अपने जो हमारे एम्प्लॉय है उनको निर्देश देने पड़ते हैं। यह निर्देश हम केवल communication के माध्यम से ही दे सकते हैं।
नेक्स्ट है इसमें डेमोक्रेटिक मैनेजमेंट। देखो, भारत भी एक प्रजातांत्रिक देश है, यानी कि इसमें सभी की सहमति, यानी कि जो इसका जो शासक होता है, जो प्रधानमंत्री होता है, वो जनता के द्वारा चुना जाता है। इसी प्रकार कंपनी में भी यदि हम कोई डिसीजन लेते हैं तो उसमें हम सभी कर्मचारियों का, हर एक लेवल के कर्मचारियों का यदि हम ओपिनियन लें, सुझाव लें, तो इससे हम एक डेमोक्रेटिक मैनेजमेंट यानी कि प्रबंध में श्रमिकों की भी सहभागिता सुनिश्चित होती है। यह सब communication के द्वारा ही संभव हो सकता है, क्योंकि विभिन्न मीटिंग के माध्यम से जो मैनेजमेंट होता है हमारा, वह श्रमिकों की भी सहभागिता उसमें लेता है, किसी भी डिसीजन को लेने में उनकी भी राय जानता है, तो इससे कर्मचारियों में भी प्रबंधक वर्ग के प्रति एक विश्वास जागृत होता है। उन्हें यह अनुभव होता है कि हम जो भी डिसीजन मैनेजमेंट ले रहा है उसमें हमारी भी पूछ है, एक तरह से हमारी भी सहभागिता है, तो इससे उनमें काम के प्रति लगन उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है इसमें प्रॉपर प्लानिंग एंड कोऑर्डिनेशन। किसी भी काम को करने के लिए सबसे पहले प्लानिंग आवश्यक होती है। यदि हमारी प्लानिंग अच्छी है और जो हमारे उत्पादन के साधन हैं या संगठन है, जो भी हमारे एलिमेंट्स हैं, उनमें हम समन्वय स्थापित कर सकते हैं, तो यह सब हमारा communication के माध्यम से ही संभव हो सकता है। Thank you.